हे दोस्तों, welcome back to market technical. So इस वीडियो में मैं बात करने जा रही हूँ टाइम एनालिसिस के बारे में। टाइम एनालिसिस बहुत ही तरीके से की जा सकती है, लेकिन मैं इस वीडियो में जो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है। आप इसे आसानी से समझ सकते हैं और इसी तरह से किसी भी स्टॉक पर इस तरह की एनालिसिस कर सकते हैं। टाइम एनालिसिस का फ़ायदा क्या होता है? टाइम एनालिसिस से एक्चुअली आप अगर किसी स्टॉक में ट्रेड करना चाहते हैं या इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको पता होता है कि कब इस स्टॉक में कौन सा अच्छा समय है जब हमें इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए और कब हमें इस स्टॉक में निकलना चाहिए। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल एनालिसिस है, देखिए कैसे कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है ASHOK LEYLAND का स्टॉक। तो ASHOK LEYLAND का अगर आप स्टॉक देखें तो इस स्टॉक में भी हमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली और ये जो स्टॉक है अपने हाई से, जो इसका हाई था 170 के आसपास इसने हाई बनाया और अभी जो ट्रेड कर रहा है 80 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो ये जो स्टॉक है अपने हाई से आधा हो चुका है, काफ़ी ज़्यादा गिरावट ये स्टॉक देख चुका है। और अगर आप गिरावट देखें तो इसकी गिरावट शुरू हुई थी मई 18 में और अभी जनवरी ख़त्म होने को आया है, तो करीब 8 महीने से इस स्टॉक में आपको लगातार गिरावट देखने को मिली है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि 8 महीने से लगातार गिर रहा है। अब हम जानना चाहते हैं कि ये जो गिरावट है इसमें कितने और समय तक रह सकती है, कब ये स्टॉक दोबारा से चलना शुरू करेगा। तो उसका बहुत आसान तरीका है, आप इस स्टॉक को बैक टेस्ट कीजिए। बैक टेस्ट का मतलब आप पिछले डेटा में जाइए, पिछले चार्ट में जाइए, पुराने चार्ट में जाइए और देखिए कि पिछले सालों में इस स्टॉक में कितने समय तक अगर मंदी आती है तो कितने समय तक वो मंदी रहती है और उस मंदी ख़त्म होने के बाद कितने समय तक उस स्टॉक में तेज़ी रहती है। तो अगर आप तेज़ी जानना चाहते हैं तो आप देखिए कि अगर ये स्टॉक जब चलना शुरू करता है तो कितने समय तक चलता रहता है और जब इसमें गिरावट आती है तो कितने समय तक गिरावट आती रहती है। तो चलिए देखते हैं कि कैसे हम ये एनालिसिस कर सकते हैं। तो हम इस स्टॉक में जाएंगे पिछले समय में, तो ये देखिए, ये जो यहाँ चार्ट मिले हैं जनवरी 99 से मिले हैं। जनवरी 99 में जो स्टॉक था करीब 2 रुपये चलता था। तो अगर आप किसी अच्छी कंपनी में निवेश करते हैं तो लंबे समय में वो जो स्टॉक है अच्छा खासा मुनाफा देके जाता है। तो चलिए देखते हैं इसका हम टाइम एनालिसिस कैसे कर सकते हैं। तो 2 रुपये से ये स्टॉक में अच्छी खासी आपको तेज़ी देखने को मिली और 7-8 रुपये तक इसने हाई बनाया। इसका जो हाई बना वो बना अगस्त 99 में और इसने चलना शुरू किया था जनवरी 99 से। तो करीब 7 महीने में इस स्टॉक में अच्छी खासी आपको तेज़ी देखने को मिली। उसके बाद इसमें आपको गिरावट देखने को मिली। गिरावट शुरू हुई थी सितंबर 99 से अक्टूबर तक, तो करीब इसमें 1 साल तक गिरावट बनी रही। ठीक है, तो आपने देखा जो तेज़ी हुई वो करीब 6 से 7 महीने में हुई और जो गिरावट हुई वो आपने 1 साल तक देखी। ठीक है, सो जब इस स्टॉक ने दोबारा से यहाँ पे चलना शुरू किया तो आप देख सकते हैं 2000 अक्टूबर 2000 में स्टॉक ने चलना शुरू किया और जनवरी 2004 में इसमें टॉप बना। तो करीब 4 साल तक इस स्टॉक में आपको तेज़ी देखने को मिली। उसके बाद देखिए जब इस स्टॉक में गिरावट आई तो ये अगस्त तक गिरा, तो करीब 6 से 7 महीने तक ही गिरा। जो हमने यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे ये 1 साल तक गिरा था और यहाँ पे ये जो इसमें गिरावट देखने को मिली करीब 7 महीने तक मिली। तो अभी जो हमें रेंज मिली है वो मिली है 7 महीने से 1 साल तक की, और तेज़ी की जो हमें रेंज मिली है वो मिली है 4 साल की। ठीक है, तो अब आगे देखते हैं ये स्टॉक किस तरह से इसमें तेज़ी देखने को मिलती है। तो अगस्त 4 से इस स्टॉक ने चलना शुरू किया और जनवरी 8 तक ये चला, तो करीब करीब यहाँ पे 3.5 साल इस स्टॉक में आपको अच्छी तेज़ी देखने को मिली। तो हमने पहले भी देखा था 4 साल तक इसमें तेज़ी देखने को मिली थी, राइट। और उसके बाद अब देखिए यहाँ पे इसमें फिर से गिरावट शुरू हुई। तो यहाँ पे जो गिरावट शुरू हुई थी वो जनवरी में हुई और यहाँ पे दिसंबर में। तो आपने देखा जो पिछला डेटा हमने यहाँ देखा था कि यहाँ पे जो गिरावट थी वो 1 साल तक रही और यहाँ पे जो गिरावट थी करीब 7 महीने तक रही। तो जो हमारी रेंज थी वो थी 7 महीने से 1 साल तक की। तो देखिए यहाँ पे जो गिरावट करीब 1 साल तक बनी रही, तो वो रेंज यहाँ पे अच्छे से प्रूव हो रही है। और जब ये स्टॉक तेज़ी से चलना शुरू हुआ तो यहाँ पे ये दिसंबर 8 से चलना शुरू हुआ और नवंबर 10 में इसने हाई बनाया। तो इस बार जो इसकी तेज़ी केवल 2 साल तक ही रही। और जो हमने पिछला देखा था यहाँ पे कि यहाँ पे जो आपको तेज़ी देखने को मिली थी वो करीब 4 साल की देखने को मिली थी, राइट। और यहाँ पे जो आपको तेज़ी देखने को मिली वो 2 साल की मिली। तो करीब 2 से 4 साल की आपके पास रेंज है। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये फिर से इसमें गिरावट देखने को मिली और इस बार जो स्टॉक में गिरावट रही वो 3 साल तक की गिरावट रही, राइट। स्टॉक ने फिर एक तेज़ी पकड़ी और इस बार आप देखिए 2 अगस्त 13 से चलना शुरू किया और अप्रैल 16 तक इसमें अच्छी खासी आपको तेज़ी देखने को मिली। और जो गिरावट आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं देखने को मिली। तो ये वाला जो हाई है हम उसे इग्नोर कर सकते हैं। तो अगर हम यहाँ से देखें अगस्त 13 से अप्रैल 18 तक, तो करीब 5 साल इस स्टॉक में अच्छी खासी आपको तेज़ी देखने को मिली, राइट। अब ये जो तेज़ी यहाँ पे ख़त्म हुई, स्टॉक फिर से यहाँ से गिरना शुरू हुआ। तो अभी करीब 7-8 महीने हो चुके हैं। अगर आप कैंडल काउंट करें 1 2 3 4 5 6 7 8 9, सो करीब यहाँ पे 8 से 9 महीने हो चुके हैं स्टॉक में गिरावट शुरू हुए। तो अगर हम अपनी ये रेंज देखें अगर आप यहाँ रेंज देखें तो जो हमें एवरेज मिला है वो मिला है करीब 8 महीने से लेके 1.5 साल तक, और जैसे कि यहाँ पे देखा कि 3 साल तक कंटिन्यू है, तो एक्सेप्शंस भी आपको देखने को मिलेंगे, बट आपको एक आइडिया लग जाता है कि हो सकता है यहाँ पे जो आपको गिरावट है वो 8 से 1.5 साल में वो आपको कंप्लीट होते हुए नजर आए। मेन आपको प्रोबेबिलिटी ढूंढनी है कि प्रोबेबिलिटी ज़्यादा किसकी है, राइट। सो अब तक हमने इसमें जो स्टॉक एनालिसिस करी, हमने देखा कि इस स्टॉक में जो तेज़ी आती है वो करीब 3 से 5 साल तक की आती है और जो गिरावट है वो 8 से 1.5 साल में कंप्लीट हो जाती है। अब आप श्योर कैसे होंगे कि ये अगर 1.5 साल में अगर कंप्लीट नहीं हुई, उसके लिए आपको प्राइस एक्शन, मतलब प्राइस कैसे ऊपर नीचे चढ़ता है, कैंडल स्टिक्स की स्टडी कैसे होती है। तो जैसा कि टाइम एनालिसिस आपको एक आइडिया दे देता है कि इतना, जैसे यहाँ पे फॉर एग्जांपल 8 महीने से 1.5 साल में इसमें जो गिरावट है स्टॉक की कंप्लीट हो जाती है। तो एग्जैक्ट टाइम आपको नहीं मिलता, आपको केवल एक आइडिया लगता है। आप कंफर्म कैसे करेंगे, उसके लिए हम प्राइस एनालिसिस करते हैं। तो प्राइस एनालिसिस में अगर आप यहाँ देखें तो ये देखिए यहाँ पे ये जो स्टॉक है इसने 80 के आसपास सपोर्ट फॉर्म किया था, राइट। अगर इस स्टॉक को यहाँ पर बॉटम बनाना है, अगर ये तेज़ी, ये गिरावट अगर यहाँ पे थमनी है तो स्टॉक यहाँ पे कंसोलिडेट करेगा, फिर यहाँ से बढ़ेगा। तो हो सकता है ये जो अभी इसमें गिरावट है कुछ टाइम स्टॉक यहाँ पे रुके, कंसोलिडेट करे, उसके बाद इसमें तेज़ी देखने को मिले। या ये भी हो सकता है कि ये जो लेवल है आपको टूटता हुआ नजर आए, क्योंकि अभी अगर आप चार्ट देखेंगे तो इस पर कोई भी रिवर्सल के साइन नहीं है। तो आप देखिए, क्योंकि ये जो कैंडल्स का अगर आप साइज़ देखिए तो ये कैंडल्स लगातार बढ़ रही हैं और वॉल्यूम भी अच्छा खासा है। तो अभी कोई भी रिवर्सल साइन नहीं है, तो इस लेवल पे हम वेट करेंगे, क्योंकि अभी स्टॉक को गिरते हुए केवल 8 महीने हुए हैं, तो हो सकता है 6-7 महीने ये स्टॉक इस तरह से और गुजार दे, हो सकता है ये गिरावट थम जाए या गिरावट और बढ़ जाए। सो उस केस में आपको प्राइस एक्शन समझना पड़ेगा। और जो नेक्स्ट सपोर्ट हमें दिख रहा है, अगर ये वाला इसका जो 80 वाला लेवल है अगर ये होल्ड करता है तो अच्छी बात है, अगर होल्ड नहीं करता है तो इसका जो अगला लेवल है वो आता है करीब 40 रुपये के आसपास, जो काफ़ी नीचे है इससे। सो प्राइस एक्शन को समझना बहुत ज़रूरी है, वो भी बहुत सिंपल है। और प्राइस एक्शन के बारे में मैं भी अपने आने वाले वीडियो में मैं डिटेल में डिस्कस करूंगी। और अगर आपको इस तरह के वीडियोस अच्छे लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे, अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर भी करें और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए मार्केट टेक्निकल्स को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching.